जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने channel Kiran Vlogs and Gyan की बातें चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ काली दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर उनका आशीर्वाद सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि जो अपने घर में बेजुबान जीव को जो हत्या करते हैं, बलि देते हैं, ये करना बंद कीजिए। इससे माता काली खुश नहीं होती हैं, बहुत नाराज़ होती हैं। Kali Mata को वो को कभी भी नहीं चढ़ानी चाहिए। ये पांच चीज़ें भूल से भी चढ़ा दिया तो बहुत बुरा हो जाएगा आपके साथ। बहुत लोग ये Bali pratha करते हैं, लेकिन ये गलत है। जीव की हत्या नहीं की जाती है। माता है सो कोई भी माता हो, कोई भी माता, दुर्गा माता हो, Kali Mata हो, वो जीव हत्या नहीं करना, करने के लिए कहती हैं। वो पान फूल से ही आपका खुश रहेंगी, आपका प्यार चाहिए, जीव हत्या नहीं चाहिए। तो ये करना बंद कीजिए। आज से ही, इसी वक्त से ही यह वीडियो देखने के बाद यह सब चीज़ चढ़ाना माता को बंद कर दीजिए। अगर यह चीज़ आप कंटिन्यू चढ़ाते जाओगे, चढ़ाते जाओगे, आपका इसमें कभी भी भला नहीं होने वाला है और बल्कि आपका बहुत बुरा हो जाएगा। आपको आज इस वीडियो के माध्यम से पांच ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रही हूँ जो चीज़ माँ काली के, माँ दुर्गा के भक्त को नहीं चढ़ाने चाहिए। यदि आप मान लीजिए आप अगर चढ़ा भी रहे हैं तो आप अपने घर में ना चढ़ाएं, घर से बाहर चढ़ाएं और कैसे कैसे चढ़ाएं सब कुछ वीडियो में बताने वाली हूँ। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके और ये वीडियो जितने भी है, ये वीडियो जो है अपने फैमिली फ्रेंड्स में सेंड कीजिए ताकि उनको भी पता चले कि जीव हत्या नहीं करना चाहिए। और दोस्तों साथ में बेल आइकन घंटी भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि भक्ति से जुड़ा कोई भी वीडियो आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो लोग अपने फ़ायदे के लिए यह जीव हत्या कर रहे हैं, जीवों की बलि दे रहे हैं। ज़्यादातर मैं देख रही हूँ Kali Mata पर ये काम कर रहे हैं, Kali Mata के नाम से। कभी मुर्गे की बलि देते दे रहे हैं, कभी बकरे की बलि दे रहे हैं, कभी भेड़ की बलि दे रहे हैं। यहाँ तक कि मैंने यहाँ तक कि देखा कि जो कड़ा होता है ना, भैंसा भैंसा उसका भी बलि दे देते हैं। ये ठीक बात नहीं है। बकरे की कलेजी चढ़ा रहे हैं, कभी बकरे की फेफड़े चढ़ा रहे हैं, कभी सुअर की भी बलि दे देते हैं। ये अच्छी बात नहीं है। माँ ये सब चीज़ की भूखी नहीं है, आपकी प्यार की भूखी हैं, आपकी सेवा की भूखी है, आपकी श्रद्धा की भूखी है, ये सब चीज़ की भूखी नहीं है। ठीक है, ये सब मत कीजिए, ये सब बंद कीजिए, ये सब ठीक नहीं है।
तो आज माँ काली को दे रहे हैं आप बलि तो यह चीज़ देना आज से ही बंद कर दो भक्तों, इसमें कभी भी आपका भला नहीं होने वाला है। यदि आप अपने फ़ायदे के लिए जीव हत्या करेंगे तो ना काली खुश होंगे और ना ही भगवान खुश होने वाले, कोई भी देवी देवता खुश नहीं होने वाले हैं। जीव हत्या करेंगे तो ज़िंदगी भर आपको भोगना पड़ेगा। और इसी जन्म में लोग बोलते हैं ना कि ऊपर जाके भोगना पड़ता, नहीं, आप गौर कीजिएगा कि इसी जन्म में और धरती पर, इसी धरती पर ही भोगना पड़ता है और इसी युग में भोगना पड़ेगा। Kali Mata को कई भक्तों को मैंने अपनी आँखों से देखा है कि बड़े बड़े मंदिरों में, मैंने भी देखा है कि बड़े बड़े मंदिरों में अपनी आँखों से, कामाख्या मंदिर में, बहुत बड़े बड़े मंदिर में यहाँ है, मेरे आसपास के भी मंदिरों में, काली मंदिर में बलि दे देते हैं। अच्छी बात नहीं है भक्तों, ये सब नहीं करना चाहिए। ऐसे काली माँ के मंदिर है जहाँ पर जीवों की बलि दे रहे हैं लोग, कभी बकरे की, कभी भेड़ की, कभी मुर्गी की, कभी सुअर की, यहाँ तक कि बच्चे के बलि दे देते हैं। बकरे की, बकरी के बच्चे के, सुअर के बच्चे को भी बलि दे देते हैं। कड़ा जो भैंसा होता है ना, भैंसे के बच्चे को भी बलि दे देते हैं। देख देख के मेरे को इतनी हैरानी होती है ना, मुझे इतनी हैरानी होती है, लोग अपने फ़ायदे के लिए क्या कर रहे हैं, एक जीव जानवर की हत्या कर रहे हैं। इसमें कभी जीवन में ना तो देवी खुश होंगी, ना ही कोई देवी नहीं खुश होंगी, कोई देवी देवता नहीं खुश होते हैं बलि से, इसकी सज़ा आपको मिलती है। तो मैं आपको पांच चीज़ें बता रही हूँ। पहली चीज़, आपको अपने घर में माता काली को कलेजी का भोग नहीं लगाना चाहिए। लोग कलेजी का भोग भी लगा देते, डर नहीं लगता उनको। मैंने लोगों को देखा है, लोग अपने घर में माँ काली का बकरे की कलेजी का भोग लगा देते हैं। यह भोग आपको अपने घर में कभी नहीं लगानी चाहिए। दूसरी चीज़, मैंने लोगों को देखा है अपने घरों में क्या मुर्गी के मुर्गी के बलि बलि दे देते हैं। ये ठीक बात नहीं है। माँ काली के नाम से यह बलि आपको कभी अपने घर में नहीं देना चाहिए। तीसरी चीज़, लोग अपने घर में काली माँ को बकरे की बलि दे रहे हैं, भेड़ की बलि दे रहे हैं, बकरों के बच्चे की, बकरी के बच्चे के भी छोटे छोटे जो होते हैं ना मासूम से, उसको भी बलि दे दे रहे हैं। आप यह काम कर रहे हैं तो आज से बंद करो। यह वीडियो देखने के बाद मैं आपको ऐसी बात बता, बात में, बात के बारे में बताने जा रही हूँ जिसमें आप जीवन में यह सब कुछ करना छोड़ दीजिएगा। चौथी चीज़, लोग क्या करते हैं कि बकरे के वाले की जो दुकान होती है ना, जहाँ पर बकरे काटे जाते हैं, वहाँ से फेफड़ों, फेफड़ा ले आते हैं बकरे के साबुत मतलब कलेजी के साथ समेत, और माता काली का इसका भोग चढ़ाते हैं। पांचवी चीज़, लोग क्या करते हैं, खप्पर लेते हैं, खप्पर, खपड़ी है ना, खप्पर लेते हैं। खप्पर में माँ काली का को श्रृंगार और माँ काली की बकरे की कलेजी मीठे में भोग दारू।
का भोग यह चीज़ माँ काली को अपने घर में चढ़ा देते हैं, अर्पित कर देते हैं। ये जो ठीक बात नहीं है, मैं बार बार बोल रही हूँ। खप्पर के खप्पर जला के भक्तों, अगर यह पांच चीज़ें आप माँ काली को कभी भी जीवन में चढ़ाएंगे तो इससे आपका कभी भला नहीं होगा, बल्कि आपके साथ हमेशा बुरा ही होगा, होता रहेगा। आपको पता नहीं चल रहा है। ये सब करना बंद कीजिए, नोटिस कीजिए कि आप कर क्या रहे हैं। आपको कह दूँ, कह देती हूँ, अगर आप यह चीज़ें चढ़ा भी रहे हैं, मान लीजिए आपके घर में माता को तामसिक रूप में पूजा, बलि के रूप में आप पूजा भी कर रहे हैं, तामसिक रूप में पूजा जाता है, तो आप यह चीज़ें माँ को चढ़ा भी रहे हैं तो आप अपने घर में ना चढ़ाएं। घर में यदि आप ये चीज़ चढ़ाएंगे तो माँ काली उल्टा आपको दंड देगी। अगर यह आप ये चीज़ चढ़ा भी रहे हैं तो घर में ना चढ़ाएं, घर से बाहर चढ़ाएं। और पहली बात तो जीव हत्या करना ही नहीं चाहिए। अरे माता तो जीवन देती है, जीवन लेती नहीं है, ये आपको अपने दिमाग में घुसाना होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके घर में हत्या कर रहे हैं लोग तो आपके साथ हमेशा बुरा होगा, कभी आपका भला काम नहीं होगा, ठीक है। आपको क्या करना चाहिए, जैसे माता अपने माता का बकरा बोला है, ठीक है, आपने बलि देने का भी बात बोले हैं, पहले के लोग करते थे, अभी भी लोग बहुत कर रहे हैं। बकरे की भेंट देनी है तो आपको क्या करना है, एक बकरा ले लेना है, माता काली के मंदिर में ले जाकर छोड़ दीजिए। उसे जान से मारने की क्या ज़रूरत है, उसे नहीं मारना चाहिए। उनके नाम से, माता काली के नाम से छोड़ दीजिए। अगर आप बलि देंगे तो उसे माता काली खुश नहीं होती है। ये आप लोग का भ्रम है, ये भ्रम खत्म कीजिए। माता काली खुश नहीं होती, कोई भी माता खुश नहीं होती है, तो बुरा ही मानती है और माँ काली को भी बुरा लगता है, ठीक है। आप देखिए, मैंने देखा है लोग क्या करते हैं, सोचते हैं कि हम माँ काली को ये चीज़ चढ़ा रहे हैं, माँ काली इसे मंजूरी ले रही है, खा रही है, पता नहीं क्या सोच लेते हैं। देवी भगवान कभी भी यह भोग नहीं लेती हैं, ठीक है। ये भोग मत चढ़ाइए। उनका भोग जो है होता है मीठा होता है, नींबू, जायफल, लौंग, बतासा, मीठा पान, ये सब चीज़ का भोग माता का होता है। बलि का भोग नहीं होता है, माता को कभी भी नहीं करती ये भोग, ठीक है। यदि आप अपने घर में कभी भी यह चीज़ चढ़ाओगे तो कभी आपके साथ जीवन में अच्छा नहीं होगा, हमेशा आपके साथ बुरा ही होता रहेगा। जैसे मान लीजिए मैं आपको बताऊंगी, थोड़े दिन की आपकी चांदनी रहेगी, खुशी रहेगी, फिर उसके बाद अंधेरा रात रहेगी, ठीक है। धरती पर जो भी आया है, मृत्यु सच है, एक दिन मरना ही है, लेकिन आपको मारने का कोई हक नहीं है किसी को। माँ ने आपको ये हक नहीं दिया है कि आप जीव हत्या करें, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई काम के लिए आपने बोला और आपने बोल दिया माता मेरा यह काम करा दे, मैं तुझे बकरे की भेंट दूँगी या यह बोल दिया और काम आपका तुरंत चुटकियों में हो जाता है। ठीक है, मानती हूँ मैं, हो जाता है, लेकिन बाद में भुगतना भी पड़ता है। आपने बकरे की बलि तो दे दी, थोड़े ही दिन आपकी ठीक रहेगा ज़िंदगी और थोड़े ही दिन बाद आपका काम नहीं चलेगा। उसके बाद आपका काम ऐसा ठप हो जाएगा जीवन में। माता काली को आप बुलाते रह जाएंगे, कभी माँ आपके घर पर नहीं आएंगे, कभी भी नहीं आएंगे। बस एक मूर्त रह जाएंगे, उसमें मतलब कोई शक्ति नहीं रहेगी, चाहे कितना भी पूजा आप कर लीजिए। ठीक है, माता को बुलाने के लिए आप कुछ भी कर लो, कभी माता आपके घर पास नहीं आएगी तो थोड़े दिन की आपकी जादूगरी चलेगी और दिन नहीं चल सकती है, कभी जीवन भर नहीं चल पाएगी। यह गलतियाँ करना बंद कर दीजिए। मैं सभी भक्तों को कहती हूँ, खप्पर का भोग अगर आप माता को चढ़ाते हैं तो घर में मत चढ़ाओ, बाहर लेकर जाओ, चौराहे पर चढ़ाओ या शमशान घाट पर चढ़ाओ या फिर उसे नदी के किनारे चढ़ाओ या किसी जंगल में चढ़ाओ। अगर घर में ही खप आप खप्पर का भोग लगाएंगे तो माता कभी स्वीकार नहीं करेंगी। आपके घर में बच्चे हैं, वो तो सोच लीजिए, आपके ऊपर नहीं बच्चे, माँ बाप का किया ना बच्चे को भोगना पड़ जाता है, इसलिए ये सब काम करना बंद कर दीजिए। आप लोग से रिक्वेस्ट है, इस बात को आप ध्यान में रख लीजिए। आज से ही, इसी वक्त से ही ये गलती करना बंद कीजिए। अगर यह गलती करे करते हैं जानबूझकर तो जीवन में आपका कभी भला नहीं होगा। ठीक है, मैंने तो बोल दिया, आपको बुरा लगा हो तो माफ़ कीजिएगा। मैं आप लोग से माफ़ी मांगना चाहती हूँ कि मैं ये सब बोल रही हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि जीव हत्या, मुझे लगता नहीं है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि जीव हत्या माता नहीं मांगती हैं। तो आप जीव हत्या बंद करें, बाकी आप समझ सकते हैं। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता रानी, har har Mahadev, ओम नमः शिवाय। भगवान आपका भला करे।